Hi Friends, देखिए आज हम ये बहुत ही इजी पैटर्न बनाना सीखेंगे। देखिए ये इसकी राइट साइड है और ये इसकी रॉन्ग साइड है। फ्रेंड्स, इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें नौ के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और एक फंदा हमने डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए एक्स्ट्रा रखा है, ये वाला, और दो फंदा हमने स्टिच का रखा है, एक इस साइड में एक इस साइड में। बाकी बीच में ये नौ फंदों का पैटर्न है। अब देखिए इसकी पहली लाइन हम किस तरह से बनाएंगे। मैंने यहाँ पे फंदे डाल लिए हैं, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे बॉर्डर भी बना लिया है, तो आप कोई भी बॉर्डर बनाने के बाद इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। अब देखिए ये स्टिच का फंदा है तो इसे हम उतार लेंगे। ये इसकी राइट साइड है, ये डिज़ाइन राइट साइड से शुरू होती है। अब यहाँ पे देखिए ये एक फंदा हमें उल्टा बनाना है, धागा हम आगे की साइड में करके एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब धागा पीछे करके छः फंदे हमें सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर धागा आगे करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके एक फंदा सीधा। अब जैसे हमने यहाँ से यहाँ तक बनाया है, अब इसी पैटर्न को हमें यहाँ पे रिपीट करना है। ये पहला फंदा देखिए हमने उल्टा बनाया है, तो धागा हम आगे करके ये फंदा उल्टा बना लेंगे। फिर धागा पीछे करके छः फंदा हम सीधा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। अब इसी तरह से हमें यहाँ पे रिपीट कर लेना है। देखिए यहाँ पे हमने डिज़ाइन को रिपीट कर लिया। अब देखिए ये डिज़ाइन का फंदा है, ये डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए इसे हम उल्टा बनाएंगे। ये स्टिच का फंदा, तो इसे हम सीधा बना लेंगे क्योंकि ये इसकी राइट साइड है। इस तरह से हमने एक लाइन बना लिया। अब इसे हम पलट लेंगे इसके रॉन्ग साइड में। अब इस साइड से जो फंदे जैसे दिख रहे हैं हमें उसी तरह से बनाने हैं। स्टिच का फंदा उतारेंगे। देखिए ये फंदा सीधा है तो इसे हम सीधा बनाएंगे, धागा पीछे करके सीधा, धागा आगे करके। देखिए ये फंदा यहाँ पे उल्टा दिख रहा है तो इसे हम उल्टा बनाएंगे।
देखिए ये फंदा सीधा है, धागा पीछे करके इसे हम सीधा बनाएंगे। अब ये छः फंदे उल्टे हैं तो हमें उल्टे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए ये एक फंदा सीधा है तो धागा हम पीछे करके इसे सीधा बना लेंगे। देखिए ये उल्टा फंदा, फिर ये सीधा फंदा। तो हमें इसी तरह से ये लाइन बनाना है। सीधे फंदे पे हम सीधा बनाएंगे और उल्टे फंदे पे हम उल्टा बनाएंगे। अब ये छः फंदे उल्टे, ये फंदा सीधा। तो इसी तरह से हम ये पूरी लाइन बना लेंगे। देखिए हमारी ये लाइन हो गई है, यहाँ से यहाँ तक हमने बना लिया। अब ये लास्ट वाला फंदा हम उल्टा बना लेंगे क्योंकि ये इसकी रॉन्ग साइड है और ये स्टिच का फंदा है, तो इसे हम ऐसे उल्टा बना लेंगे। अब हमें इसकी तीसरी लाइन बनानी है, तो ये एक फंदा हम ऐसे उतार लेंगे स्टिच का फंदा। अब देखिए ये फंदा उल्टा है तो इसे हमें उल्टा बनाना है। अब धागा हम पीछे की साइड में कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदा है, तो यहाँ पे हम दो का एक करेंगे, मतलब कि हमें यहाँ पे एक फंदा घटाना है, तो यहाँ पे पाँच फंदा हो जाएगा। अब यहाँ पे ये जो एक फंदा दिख रहा है तो यहाँ पे हम फंदा बढ़ाएंगे, मतलब हमें यहाँ पे नौ फंदा फिर से बनाना है, लेकिन हमें यहाँ पे एक फंदा घटाना है तो यहाँ पे हम एक फंदा बढ़ा लेंगे। तो इस तरह से फंदे फिर से बराबर हो जाएंगे। अब देखिए ये और ये दो फंदा हमें इस साइड से सिलाई करना है, दोनों फंदे में धागा पीछे के साइड में है, हमें फंदा घटाना है। यहाँ पे हम घटाएंगे और यहाँ पे हम बढ़ाएंगे। देखिए एक फंदा अभी यहाँ पे है सीधा, दो, तीन, चार, पाँच। इसके पहले यहाँ पे छः फंदा था, अब यहाँ पे पाँच फंदा बचा है। ये सीधा फंदा, ये उल्टा फंदा है तो इसे हम उल्टा बना लेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये सीधा फंदा आ गया, धागा हम पीछे करेंगे। अब यहाँ पे हमें एक फंदा बढ़ाना है, तो देखिए हम किस तरह से बढ़ाएंगे। देखिए ये वाला जो फंदा है इसे हमें ऐसे सिलाई पे करना है। देखिए इसमें से हम एक फंदा ऐसे सीधा बना लेंगे। यहाँ पे ये एक फंदा बढ़ गया। अब ये वाला फंदा भी हमें ऐसे सीधा बना लेना है।
अब देखिए यहाँ पे ये उल्टा फंदा, उसके बाद यहाँ पे दो फंदा सीधा हो गया। तो इस तरह से यहाँ पे फिर से नौ फंदे हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अब इसी डिज़ाइन को हम यहाँ पे फिर से रिपीट करेंगे। देखिए ये फंदा उल्टा है तो इसे हम उल्टा बना लेंगे, फिर धागा पीछे करके छः फंदे में से हमें एक फंदा घटाना है। तो इस साइड से हम सिलाई करके ऐसे दो का एक कर देंगे, एक फंदा कम हो गया। ये दो तीन चार पाँच, ये उल्टा फंदा आ गया। उल्टा बनाना है धागा पीछे करके। अब यहाँ पे हमें एक फंदा बढ़ाना है तो हमें देखिए उसी तरह से बढ़ाना है। ऐसे इसे सिलाई पे रखेंगे, इस साइड से सिलाई करके सीधा बना लेंगे, ये फंदा भी सीधा। तो इस तरह से हम डिज़ाइन को यहाँ पे रिपीट करेंगे। देखिए मेरी ये लाइन हो गई। अब इसे हम पलट लेंगे इसके रॉन्ग साइड में। तीन लाइन हमने बना लिया है। अब ये इसकी चौथी लाइन। तो इस साइड से हमें उसी तरह से बनाना है, जो फंदे जैसे दिख रहे हैं हम उसी तरह से बनाएंगे। ये उल्टा फंदा है तो हम उल्टा बना लेंगे, ये सीधा फंदा है तो हम सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पे देखिए ये दो फंदे हो गए हैं उल्टे, तो इसे हमें दो फंदा उल्टा बनाना है। ये फंदा सीधा है, धागा पीछे करके सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पे ये पांच फंदे उल्टे हैं, ये फंदा सीधा। तो इसी तरह से हमें पूरी लाइन बना लेना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, इसे हम पलट लेंगे। इसकी राइट साइड में चार लाइन हमने बना लिया। अब ये इसकी पांचवी लाइन है, तो ये फंदा हमें उतार लेना है। अब यहाँ पे ये फंदा उल्टा है तो इसे हम उल्टा बनाएंगे, धागा आगे उल्टा बना लेंगे। अब धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पे देखिए इस लाइन में भी हमें यहाँ पे एक फंदा घटाना है। जैसे हमने यहाँ पे फंदा घटा के पांच फंदा कर लिया है, तो इसी तरह से हमें फंदे घटाते हुए एक फंदे तक जाना है। तो इस लाइन में हम ऐसे इस साइड से सिलाई करके दोनों फंदों को एक साथ बना लेंगे, तो एक फंदा फिर से यहाँ पे कम हो जाएगा। देखिए ये एक हो गया, ये दो, तीन, चार। अब यहाँ पे चार फंदा बचा है। ये फंदा उल्टा है तो हम उल्टा बना लेंगे। अब यहाँ पे हम फंदों को घटा रहे हैं तो यहाँ पे हम फंदों को बढ़ा रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे फंदे फिर से बराबर हो जाते हैं। अब यहाँ पे हम फिर से एक फंदा बढ़ा लेंगे। अभी देखिए यहाँ पे दो है, अब तीन हो जाएगा। तो ये वाला फंदा हम उठा के इसके ऊपर रखेंगे, ऐसे हम सीधा बना लेंगे।
अब ये दो फंदा भी हमें सीधा बना लेना है। अब देखिए ये फंदा उल्टा, उसके बाद यहाँ पे ये तीन फंदा हो गया। तो इसी तरह से हम ये पूरी लाइन बनाएंगे। देखिए ये लाइन हो गई, पांच लाइन हमने बना लिया। इसे हम पलट लेंगे रॉन्ग साइड में। अब हमें इसकी छठी लाइन बनानी है, तो रॉन्ग साइड से तो हम उसी तरह से बनाएंगे, जो फंदे जैसे दिख रहे हैं हमें उसी तरह से बनाना है। ये फंदा सीधा है तो हम सीधा बना लेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये एक दो तीन फंदा उल्टा, ये फंदा सीधा, यहाँ पे ये चार फंदा उल्टा, ये एक फंदा सीधा। तो इस तरह से हमें पूरी लाइन बनाना है। देखिए ये लाइन हो गई, इसे हम पलट लेंगे राइट साइड में। अब देखिए यहाँ पे अभी ये चार फंदा है, तो इस लाइन में हम फिर से एक एक फंदा घटाएंगे तो वहाँ पे तीन फंदा बचेगा। ये फंदा उल्टा है तो उल्टा बना लेंगे। फिर से यहाँ पे ऐसे हमें दो का एक करना है, धागा पीछे करके ऐसे एक फंदा हमने घटा लिया, ये दो, ये तीन। देखिए यहाँ पे ये तीन फंदा बचा। अब ये एक फंदा उल्टा है तो इसे हम उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे। अब यहाँ पे हमें फंदा उसी तरह से बढ़ाना है, तो ये फंदा हम इसके ऊपर रखेंगे, ऐसे बढ़ा लेंगे। इस तरह से हमें पूरी लाइन बना लेना है। देखिए ये लाइन हो गई, इसे हम पलट लेंगे रॉन्ग साइड में। अब रॉन्ग साइड से तो हमें फिर से उसी तरह से बनाना है, सीधे फंदे पे सीधा, यहाँ पे उल्टे फंदे पे उल्टा। इस तरह से हमें पूरी लाइन कंप्लीट करना है। देखिए ये लाइन हो गई, इसे हम पलट लेंगे राइट साइड में सीधी तरफ। अब यहाँ पे हमें फिर से एक फंदा घटाना है, एक फंदा उतारेंगे। अब ये उल्टा फंदा हमें उल्टा बनाना है। देखिए यहाँ पे ऐसे हमें दो का फिर से एक कर देना है, ये एक फंदा। अब देखिए यहाँ पे ये दो फंदा बचा है, एक फंदा उल्टा। अब यहाँ पे हम फिर से एक फंदा बढ़ाएंगे, ऐसे सीधा बना लेंगे। देखिए यहाँ पे ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदा है, ये उल्टा। अब यहाँ पे ये दो फंदा है। इस तरह से हमें यहाँ से यहाँ तक बना लेना है। देखिए ये लाइन हो गई, इसे पलट लेंगे रॉन्ग साइड में और रॉन्ग साइड से हमें फिर से उसी तरह से बनाना है।
सीधे फंदे पे सीधा और उल्टे फंदे पे उल्टा बनाते हुए पूरी लाइन बना लेंगे। देखिए ये लाइन हो गई, इसे पलट लेंगे राइट साइड में, एक फंदा उतारेंगे, ये उल्टा फंदा उल्टा बनाना है। अब यहाँ पे ये दो फंदा बचा है सीधा, तो ऐसे हमें दो का एक कर देना है। अब देखिए यहाँ पे ये एक फंदा हो गया, ये फंदा उल्टा है तो इसे हम ऐसे उल्टा बना लेंगे। अब यहाँ पे हमें फिर से एक फंदा बढ़ाना है, ऐसे हमें सीधा बना लेना है। देखिए यहाँ पे अब छः फंदे हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, छः फंदा सीधा। जैसे हमने यहाँ पे छः फंदा सीधा रखा था तो वैसे अब यहाँ पे हो गया। और जैसे हमने यहाँ पे एक फंदा सीधा रखा था तो यहाँ पे फंदे घटा के हमने एक फंदा यहाँ पे कर लिया। तो इसी तरह से ये डिज़ाइन बनती है। अब इसी तरह से हमें यहाँ पे रिपीट कर लेना है। देखिए हमारी ये लाइन हो गई, इसे हम पलट लेंगे रॉन्ग साइड में। अब रॉन्ग साइड से तो हमें सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा बनाते हुए पूरी लाइन बना लेना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, इसे हम पलट लेंगे इसकी राइट साइड में सीधी तरफ। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे छः फंदे हो गए और यहाँ पे फंदे घटा के हमने एक फंदा कर लिया है। तो अब हमें यहाँ पे फंदों को बढ़ाना है, जैसे हमने यहाँ पे फंदों को बढ़ाना शुरू किया था उसी तरह से। और यहाँ पे हम फंदों को घटाएंगे, जैसे हमने यहाँ पे फंदों को घटाना शुरू किया था उसी तरह से। देखिए यहाँ पे ये छः फंदे, यहाँ पे ये एक फंदा। देखिए ये एक फंदा उल्टा है तो इसे हमें उल्टा बनाना है। अब यहाँ पे ये एक फंदा, तो हम फंदे को बढ़ाएंगे जैसे हमने यहाँ पे बढ़ाया था। तो देखिए ये वाला फंदा हमें उठा के ऐसे सिलाई पे रख लेना है, इसे हम सीधा बना लेंगे ऐसे। यहाँ पे हमने एक फंदा बढ़ा लिया। अब ये उल्टा फंदा है तो इसे हमें उल्टा बना लेना है। अब यहाँ पे छः फंदे हैं, हमें देखिए इन दो का एक करना है। इस साइड से हम सिलाई करेंगे धागा पीछे की साइड में है, यहाँ पे एक फंदा घटा देंगे। एक, दो, तीन, चार। देखिए ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदा यहाँ पे सीधा बचा है। ये उल्टा फंदा, उसके बाद यहाँ पे हमने जो फंदा बढ़ाया तो दो फंदे यहाँ पे हो गए, ये उल्टा फंदा, तो यहाँ पे नौ फंदे फिर से हो गए। तो इसी तरह से हमें यहाँ पे रिपीट करना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, इसे हम पलट लेंगे इसकी रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड से तो हमें उसी तरह से बनाना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, इसे हम पलट लेंगे इसकी राइट साइड में सीधी तरफ। अब देखिए यहाँ पे हमें फिर से उसी तरह से करना है। ये एक फंदा हम उतार लेंगे, स्टिच का फंदा। अब धागा आगे करके देखिए ये फंदा उल्टा है तो हमें इसे उल्टा बना लेना है। अब यहाँ पे देखिए ये दो फंदा हो गया, तो फिर से हमें यहाँ पे एक फंदा बढ़ाना है। तो ये वाला फंदा हम उठा के इस पे रखेंगे, धागा हम पीछे करेंगे, इसे हम सीधा बना लेंगे। एक, दो, तीन। अब यहाँ पे तीन फंदा सीधा हो गया। ये उल्टा फंदा उल्टा बनाना है। अब यहाँ पे हमें फंदा घटाना है, तो इस साइड से हमें सिलाई करना है, फंदा घटा देना है। देखिए यहाँ पे ये डिज़ाइन इस तरह से बनती जा रही है। अब यहाँ पे देखिए ये चार फंदा सीधा बचा है, ये उल्टा, और यहाँ पे ये तीन फंदा सीधा। तो इस तरह से यहाँ पे फिर से नौ फंदे हो गए। तो फ्रेंड्स जिस तरह से हमने यहाँ पे ऐसे घटाया है तो इसी तरह से हम यहाँ पे घटा रहे हैं। और जैसे हमने यहाँ पे बढ़ाया है फंदों को, तो उसी तरह से हम यहाँ पे फंदों को बढ़ा रहे हैं। तो यहाँ पे हम फंदे घटाते हुए एक फंदा कर देंगे और यहाँ पे हम छः फंदा कर देंगे फंदे बढ़ाते हुए। तो इसी डिज़ाइन को हमें यहाँ पे रिपीट करते जाना है। देखिए फ्रेंड्स हमने ये एक पैटर्न बना के कंप्लीट कर लिया है। जैसे हमने यहाँ पे फंदों को घटाया था उसी तरह से हमने यहाँ पे फंदों को घटा लिया है। अब यहाँ पे ये एक फंदा बचा है। अब जैसे हमने ये एक पैटर्न कंप्लीट कर लिया, अब इसी तरह से हमें ये वाला पैटर्न कंप्लीट करना है। और जैसे हमने यहाँ पे बनाया है उसी तरह से हमें यहाँ पे बनाना है। मतलब हमें इसी पैटर्न को रिपीट करते जाना है अपने किसी भी प्रोजेक्ट में। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए Mere Channel को Subscribe kren, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.